Children, good morning everybody. How are you children? All of you are fine? All of you have read lessons, okay? Up to which point? Up to spices. आप सभी ने इस लेसन को स्पाइसेस तक अच्छे से कम्प्लीटली रीड किया, लर्न किया आपने? कुछ समझ आया आप लोगों को? I hope everybody have has revised this lesson and read and revise and learn all things that we get from plants. आप सब लोग अच्छे से रिवाइज कर चुके होंगे और अगर नहीं किया है तो आप अच्छे से करोगे, ठीक है। चलिए next we will start here beverages. अब हम बेवरेजेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। व्हाट आर बेवरेजेस? देखिए, we get coffee from the coffee plant. आप सब लोगों ने कॉफ़ी का नेम सुना है, टी का भी नेम सुना है। कॉफ़ी और टी आप सभी जानते हो। जब कोई भी गेस्ट आते हैं आपके घर पर तो आप लोग कॉफ़ी और टी उनको आप जो है विश करते हो ना कि sir coffee, do you want coffee, आप उनको जो है कॉफ़ी और उसके लिए बोलते हो। तो कॉफ़ी हम कहाँ से मिलती है? प्लांट से मिलती है। कॉफ़ी का क्या होता है? प्लांट होता है। We get coffee from coffee plant. Coffee plant से कॉफ़ी मिलती है। In India Kerala is known for producing coffee. जैसे केरला आपके स्पाइसेस के लिए भी फेमस है, in the same way Kerala is famous for producing coffee. Coffee के लिए भी हमारा जो केरला स्टेट है it is famous. So Kerala is known for producing coffee. Coffee produce करने के लिए फेमस है कौन? केरला स्टेट। आप अच्छे से लर्न करोगे। We get tea from tea plant. अब टी हमें कहाँ से मिलती है? अभी तो हमने कॉफ़ी के लिए बात की, तो कॉफ़ी हमें कहाँ से मिलती है? कॉफ़ी ऑफ़र करते हो, टी ऑफ़र करते हो जब आपके यहाँ पर कोई भी गेस्ट आते हैं, ठीक है। तो कॉफ़ी कॉफ़ी प्लांट से मिलती है। जैसे कॉफ़ी का प्लांट होता है वैसे ही टी का भी प्लांट होता है। देखो ये टी की लीव्स आपको दिखाई दे रही है, ये ये क्या है? टी के प्लांट की इस, इस तरीके की लीव्स होती है, है ना। चलिए, तो कॉफ़ी हमें सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है? केरला से मिलती है। Kerala is known for producing coffee, अभी अभी हमने पढ़ा। अब हम बात करते हैं टी की। टी जो है सबसे ज़्यादा लार्ज अमाउंट में कहाँ पाई जाती है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है इंडिया में? This is G K question also. ये एक तरीके का जी के क्वेश्चन बन गया है ना। Which state is famous for spices? तो आप बोलोगे Kerala is famous for spices. Which state is famous for coffee? तो आप बोलोगे Kerala is famous for coffee. And which state is famous for tea? तो टी के लिए आप क्या बोलोगे? दार्जिलिंग एंड आसाम। टी जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? दार्जिलिंग एंड आसाम में प्रोडक्शन होता है इसका। तो देखिए यहाँ पर हम रीड करते हैं, tea is made from leaves of the tea plant. तो टी प्लांट की लीव से आप सोचो कि टी का भी प्लांट होता है, वाह वंडरफुल। कॉफ़ी का भी प्लांट होता है जो ग्रेन्यूल्स फॉर्म में आपको दिख रहा है एकदम, तो उनका क्या होता है, प्लांट्स होता है। देखिए, Darjeeling and Assam are major producer of tea in India. Darjeeling आपने नाम सुना, सुना है, आसाम भी सुना होगा, डिफरेंट स्टेट है आपका इंडिया के अंदर। तो आसाम एंड दार्जिलिंग ये दोनों जो प्लेस हैं ये किसके लिए फेमस है, are major producer of tea in India. ये दोनों Darjeeling and Assam major producer of tea, तो इंडिया के अंदर टी के लिए फेमस है। आप देखिए यहाँ पर आपको ग्रीन कलर बॉक्स में क्या लिखा हुआ है, ये वाला, ठीक है। नाउ I know, अब हम क्या जानते हैं, ड्राइड नीम लीव्स, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, written dried neem leaves kept in cupboards protect clothes from insects. हम जो क्लोथ्स कपबोर्ड में रखते हैं तो वहाँ पर सिल्वर फिश या छोटे छोटे बहुत सारे इंसेक्ट्स कभी कभी हो जाते हैं मॉइस्चर से, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि उसमें जो ड्राइड नीम की जो ड्राइड लीव्स होती है ना, ड्राई करके वो हम रख देते हैं, है ना, क्योंकि नीम क्या है, हमारा एंटीसेप्टिक है, जिससे जर्म्स जो है उसकी स्मेल से भाग जाते हैं, है ना। इसीलिए dried neem leaves kept in cupboards protect clothes from insects. अब पहले तो हम जो है ये वीट जो होता था, सीरियल्स जो अनाज होते थे, उनके अंदर भी हम ड्राइड नीम लीव्स को बॉक्स के अंदर छोटे छोटे कंटेनर के अंदर डाल डाल के उसके अंदर रखते थे, उसकी स्मेल से, है ना, या क्लोथ में वाइंड अप करके रखते थे, तो उनकी स्मेल से उसमें कुछ भी इंसेक्ट्स वगैरह नहीं होते थे। अब आजकल अदर दूसरे ऑप्शंस भी हैं जो हम जो है गेहूँ में और अदर चीज़ों में डालते हैं। तो ड्राइड नीम लीव्स किसके काम आ रही हैं, आपके कपबोर्ड में क्लोथ से प्रोटेक्शन करती हैं, किसका, इंसेक्ट से प्रोटेक्शन कर रही हैं, किसका प्रोटेक्शन कर रही हैं, किससे कर रही हैं, इंसेक्ट्स, जो छोटे छोटे silver fish and other insect होते हैं, तो वो जो है अपने क्लोथ्स में नहीं आ पाते इसकी स्मेल से, नीम लीव्स की, ठीक है। सो अब ये तो अपना एक तरीके का मेडिसिनल प्लांट हो गया, प्रोटेक्शन दे रहा है हमें नीम लीव्स, ठीक है। अब आते हैं हम कोको एंड हनी। अब हम कोको की बात करेंगे। अभी हमने कॉफ़ी की बात कर ली, टी की बात कर ली, बेवरेजेस जो हमारे ड्रिंकेबल आइटम हैं, ड्रिंकिंग आइटम्स हैं, उनकी हमने बात की। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कोको एंड हनी के बारे में, ठीक है। Do you know where we get chocolates from? आप सब लोगों को चॉकलेट बहुत पसंद आती है। चॉकलेट वाला कॉम्प्लेन, बॉर्नविटा मिल्क के अंदर, उसमें भी चॉकलेट, ठीक है, और चॉकलेट फ्लेवर चाहिए, हैप्पी बर्थडे का केक भी चॉकलेट फ्लेवर चाहिए। तो आपको पता है इतना सारा चॉकलेट जो है वो हमें कहाँ से मिलता है?
हाँ, चॉकलेट हमें मिलता है कोको से मिलता है, है ना। जो कोको बीन्स होते हैं उससे हम क्या बनाते हैं? चॉकलेट बनाते हैं, पाउडर बनाते हैं और उससे डिफरेंट थिंग्स बनाते हैं। तो chocolate are made from cocoa. तो कहाँ से मिलता है? कोको से। और कोको कहाँ से मिलता है? कोको का प्लांट होता है। कोको प्लांट से कोको बीन्स होते हैं और उनकी हेल्प से हम चॉकलेट बनाते हैं। समझ में आ गया? यस। तो the cocoa beans, the cocoa beans are used to make chocolate. तो अब आपको समझ में आया, जो आपको हैप्पी बर्थडे केक में चॉकलेट फ्लेवर है, बॉर्नविटा कॉम्प्लेन में चॉकलेट फ्लेवर है, और आपकी डेयरी मिल्क और ये सब फाइव स्टार डिफरेंट चॉकलेट्स हैं। हाँ, ये सब चॉकलेट्स आपको कोको से बनाई जाती हैं, जो कोको हमें कोको प्लांट से मिलता है। कोको के बीन्स फॉर्म होती हैं, सीड्स फॉर्म होती हैं, उसके पाउडर से चॉकलेट बनता है, जिससे हम डिफरेंट थिंग्स बनाते हैं कोको से। समझ में आ गया? अब बात आ रही है हनी की। हनी दैट मीन्स शहद, मीठा मीठा बहुत पसंद आता है सभी को, है ना। तो कहाँ से मिलता है हनी? हनी कौन बनाता है? हनी बीज बनाते हैं। हनी बी से मिलता है आपको हनी? हनी बी नेम सुना है आपने? चलिए तो देखो what is written, we get honey from honey bees. Honey bees से क्या मिलता है हमें? हनी मिलता है, ठीक है। We get honey from bees. जो बीज होती हैं, जिनको हम मधुमक्खी बोलते हैं हिंदी में, उनको हम इंग्लिश में हनी बीज बोलते हैं। हाँ, तो हनी बीज से हमें हनी मिलता है। हनी बीज जो है बीहाइव बनाती हैं, देखा है मधुमक्खी का छत्ता जिसके अंदर से हनी निकालते हैं। तो अब उनके पास में इतना सारा हनी कहाँ से आता है? हाँ, कैन यू थिंक? आप सोच सकते हो इसके बारे में कि उनके पास हनी कहाँ से आता है। वो बहुत मेहनत करती है हनी बनाने के लिए। पता है कैसे मेहनत करती है? देखो आगे क्या लिखा हुआ है, the bees suck nectar from flowers to make honey. जो आपके जो हनी बीज होते हैं वो नेक्टर फ्लावर्स होते हैं ना, डिफरेंट कलरफुल फ्लावर्स, आपने देखा होगा फ्लावर्स के ऊपर भी honey bees different different colourful flowers के ऊपर जाती हैं और किसमें बहुत सुंदर अच्छा अच्छा जिसके अंदर उन फ्लावर्स के अंदर एक सब्सटेंस होता है जिसको बोलते हैं हम नेक्टर, ठीक है। तो वो नेक्टर को सक करती हैं अपने माउथ से, स्टिंग से सक करती हैं और उससे क्या बनाती हैं? हनी बनाती हैं। और फिर वो हनी स्टोर होता है उनके बीहाइव के अंदर, जिसको क्या करते हैं, जिसको वो जो है कलेक्ट करती हैं बीहाइव के अंदर। तो इस तरीके से हनी बी नेक्टर को फ्लावर से सक करती हैं और उससे क्या बनाती हैं, हनी बनाती हैं। तो चिल्ड्रन, मज़ा आया ना आपको पढ़ने में? यानी कि हनी बीज भी हमारे काम की हैं प्लांट्स के साथ साथ में, जहाँ से हमें हनी मिल रहा है। अगर सिर्फ फ्लावर होंगे, हनी बीज नहीं होंगे तो भी हमें हनी नहीं मिलेगा, क्योंकि वो हनी बीज जो है सब नेक्टर कौन सा करेगा, हनी बीज सक करते हैं, ठीक है। और फिर वो बीहाइव के अंदर स्टोर करते हैं और वो हनी हमको मिलता है, ठीक है। तो कोको कोको प्लांट से मिल रहा है और हनी हमें कहाँ से मिल रहा है, flowers part, flower part of the plant से, हनी बीज के थ्रू मिल रहा है लेकिन, ठीक है। तो आज आपको समझ में आया कोको के बारे में, हनी के बारे में। Cocoa, honey, beverages means tea, coffee and others, cocoa beans, these all we get from plants. तो ये हमें सब बहुत सारी चीज़ें, मतलब plants are wonderful things. Without plants life is not possible, because we get different things which are used in our daily life. ये सारी चीज़ें जो हमारे डेली लाइफ में यूज़ में आती हैं, ये सब हमें कहाँ से मिल रही हैं, प्लांट से मिल रही हैं। Now come to next page 229, clear. अब हम नेक्स्ट पेज में चलते हैं, check point. So children, you also complete these spellings. आज हम स्पेलिंग्स को कंप्लीट कराएँगे, ठीक है। तो आप ध्यान से इनको कंप्लीट करोगे। Complete the names of the things we get from plants. तो आप लोगों को ये कंप्लीट भी करनी है। कंप्लीट के साथ साथ में आप लोगों को ये आज आपका असाइनमेंट है, आपको ये सारी स्पेलिंग्स को अच्छे से लर्न भी करना है। समझ में आ गया? ओके। दीज ऑल थिंग्स हैं जो हमें प्लांट से मिल रही हैं। You guess these spellings. आप इन सबको गेस करिए कि यहाँ पर कौन सा लेटर आएगा जिससे ये स्पेलिंग बनेगी, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट लेटर है फाइबर्स। क्या है हमारा? फाइबर्स है। तो फाइबर्स की स्पेलिंग क्या लिखोगे? एफ, और आप फिर इसके बाद में लिखोगे यहाँ पर आई, क्या लिखोगे? आई बी, फिर लिखोगे आर ई। अब मैं यहाँ अलग लिख देती हूँ, है ना, इसमें जगह नहीं है। तो फाइबर्स की स्पेलिंग क्या लिखोगे आप यहाँ पर? देखो एफ आई, आई आपको फिल करना है, बी लिखा हुआ है, बी, फिर लिखोगे आर, फिर लिखोगे ई, फिर लिखोगे एस लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको पहले आई फिल करना है, फिर बी के बाद में आर ई फिल करना है, एस लिखा हुआ है। तो first spelling is fibres, clear. Number two, number two में देखो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, can you guess? Number two की स्पेलिंग क्या हो सकती है? एस फिर यहाँ पर आएगा ए, क्या आएगा? ए, फिर आएगा सी, फिर आएगा सी के बाद में K. Now you guess, it is very simple spelling. क्या हो गई हमारी स्पेलिंग? देखिए एस ए सी के एस, क्या हो गया? सैक्स हो गया। एस ए सी के एस, सैक्स, वो जो जूट फाइबर होता है जिससे ये सैक बनते हैं, सैक्स मतलब ये बोरे बनते हैं, बहुत सारी बोरियां बनती हैं जिनको हम बोलते हैं सैक्स। क्लियर? तो ये वो आइटम हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट स्पेलिंग थी फाइबर्स की, सेकेंड हमारी हो गई सैक्स की, थर्ड वन। अब हम थर्ड डिस्कस करते हैं। ये वही है कौन जो हमें हनी बीज, जो हमें हनी देती है, वो स्पेलिंग है third one, H O N E Y. क्या स्पेलिंग बनेगी? एच ओ एन ई वाई। ये थर्ड स्पेलिंग हमारी, ये थर्ड वाली स्पेलिंग हो गई, ठीक है, हनी की स्पेलिंग हो गई, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्पेलिंग फोर्थ, फोर्थ में बेवरेजेस की स्पेलिंग हमें यहाँ पर फिल करनी है। फोर्थ नंबर में बी, बेवरेजेस की spelling B E V E R A G E S. क्या फिल करोगे? बहुत थोड़ा लॉन्ग स्पेलिंग है तो क्या लिखोगे? मैं छोटा छोटा लिख रही हूँ। B E V E R A है ना, जी ई और ये एस। ये हमारी हो गई बेवरेजेस की स्पेलिंग। क्लियर हो गया आपको? बेवरेजेस, ठीक है, समझ में आ गया। तो आपको सबसे पहले ई फिल करना है, फिर आपको we fill करना है, ई और आर लिखे हुए हैं, फिर आपको ए, फिर जी और फिर ई, ठीक है। इस तरीके से you will complete spelling number four beverages, ठीक। नाउ फिफ्थ वन क्या लिखोगे यहाँ पर? Very simple spelling is wood, जो हमें प्लांट से मिल रही है, W double O D. Very simple spelling. Five number पर वुड आएगा। अब आ जाओ सिक्स नंबर पर मेडिसिन्स, तो क्या लिखोगे? Six number spelling is medicines, तो लिखो एम ई, लिखो M E, you complete it, ठीक है। एक वापस से लिखते हैं एम M E D I, ठीक है, C I N E S, ठीक, ये हो गया एन ई एस। अब क्लियर हो गया मेडिसिन की स्पेलिंग। तो आपको एम लिखा हुआ है, ई लिखना है, फिर डी लिखना है, आई लिखा हुआ है, फिर सी लिखना है, फिर आई लिखना है, फिर एन लिखा हुआ है, फिर ई लिखना है। ये आपको फिल करना है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, अब हम यहाँ आते हैं फूड। सेवन नंबर जो स्पेलिंग है वो किसकी है हमारी, ये वाली फूड की। वेरी सिंपल है, वुड के जैसी rhyming word, food, wood, food, wood, wood, food, F double O D. तो ये यहाँ पर बीच में एफ, पहले ओ आएगा और फिर डबल ओ आएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए एफ डबल ओ डी, एक ओ तो लिखा हुआ है, ठीक। नेक्स्ट, अब हमारी लास्ट स्पेलिंग है, क्या है ये भी, ये फाइबर जो हमें प्लांट से मिल रहा है, जैसे कॉटन क्लोथ या फिर जूट। तो कॉटन और जूट कोई भी फाइबर, क्लोथ, क्लोथ किससे बनते हैं, फाइबर से क्लोथ बन रहा है ना, तो क्लोथ की spelling C L O T H, C L O T H, cloth, ठीक है। तो ये यहाँ पर spelling. So in this way we have completed all these spelling. So dear children, you learn and revise all these spelling very carefully, or you complete these spelling carefully first of all, then you learn it all these spelling and you revise. Clear children? ये सारी थिंग्स हमें कहाँ से मिलती हैं जो हमने आज अभी कंप्लीट करी, ये सभी हमें प्लांट से मिलती हैं। So okay children, take care, until then bye, and please subscribe my video if you like it. Okay, yes, bye children.